हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में फिर से स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आप लोग देख सकते हो मेरे हाथ में पेटीएम का sbi credit card है और ये क्रेडिट कार्ड दोस्तों विदाउट इनकम प्रूफ है और मैंने कोई एफडी वगैरह नहीं कराई। यहाँ तक मेरे पास में एसबीआई का अकाउंट भी नहीं है, फिर भी मुझे ये क्रेडिट कार्ड मिला है। किस वजह से मिला है और कौन से तरीके से मिला है वो तरीका आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगा, जिससे आपके पास में भी ये क्रेडिट कार्ड आ जाएगा। तो दोस्तों ये सारी डिटेल मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना होगा, क्योंकि मैं जो आपको तरीका बताऊंगा उससे 101% आप लोगों के पास में पेटीएम का sbi credit card आ जाएगा। और इस क्रेडिट कार्ड की अगर आपको अनबॉक्सिंग देखनी है तो वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आई बटन पे दे दूंगा, आप लोग वहां से वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि किस तरीके से आप लोग इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करेंगे। अगर आपका 700 प्लस सिविल स्कोर है तो दोस्तों आप लोग इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो, लेकिन कुछ टर्म एंड कंडीशन है उसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये हर कोई आपको नहीं बताएगा। मैंने कुछ दोस्त हैं उनसे संपर्क किया था जो एसबीआई में काम करते हैं, उन्होंने मुझे कुछ डिटेल बताई थी, उसकी वजह से मेरा ये कार्ड जो है वो अप्रूव हो गया है और वही डिटेल मैं आपके साथ में शेयर करूंगा, जिससे कि आपको भी ये क्रेडिट कार्ड मिल जाए। तो उसके लिए क्या करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मैं आप तक पहुंचाता रहूं। तो दोस्तों मैंने सबसे पहले तो आप लोगों को बता दिया कि आपका सिविल स्कोर 700 से प्लस होना चाहिए, तभी आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में आपकी एज क्या होनी चाहिए, 22 से 23 साल प्लस होनी चाहिए, तभी आप लोग इसको अप्लाई कर पाओगे। और अगर आपने ऑलरेडी इसको अप्लाई कर लिया है और रिजेक्ट हो चुका है पेटीएम में, तो मैं जो तरीका बताऊंगा उसको फॉलो करना है तो आपका ये अप्रूव हो जाएगा। हर घर में सभी के पास में एक नंबर होता है, हर फोन में पड़ा होता है, उसमें आप लोगों को क्या करना है, पेटीएम बना लेना है और जो आपका पैन कार्ड जिसमें आपका रिजेक्ट हुआ है उससे दोबारा आप लोगों को अप्लाई करना है और आपका अप्रूव हो जाएगा। अप्रूव कैसे करवाना है उसके बारे में जान लीजिए। आपको क्या करना है, आपको सेल्फ एम्प्लॉय में उसमें डालना पड़ेगा कि आप बिजनेस करते हो और बिजनेस में आप लोगों को क्या दिखाना है, आपको ये दिखा देना है कि मेरे घर पे कोई दुकान है या फिर मैंने रेंट पे किसी की दुकान ली है, और उसके बेस पे आप लोग बड़ी आराम से इसको बनवा सकते हो। मैंने अपने भतीजे की दुकान दिखाई थी और मेरा जो क्रेडिट कार्ड है वो अप्रूव हो गया है। मुझे पंद्रह हज़ार रुपये की लिमिट मिली है, दुकान के बेस पे हुआ है। मैंने किराने की दुकान दिखा दी और मेरा ये अप्रूव हो गया। और केवाईसी एजेंट की बात करूँ तो दोस्तों वो ऑफलाइन भी होगा और ऑनलाइन भी होगा। कैसे होगा उसके बारे में बता दूं। यहाँ पे डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाएगा, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। ऑनलाइन कौन से तरीके से होगा उसके बारे में जान लीजिए। यहाँ पे मेरी ई साइन भी हुई थी आधार कार्ड के थ्रू, उसके बाद में वीडियो केवाईसी हुई थी जिसमें मेरे जितने भी डॉक्यूमेंट थे उनको उन्होंने हाथ में पकड़वा के मेरे वीडियो केवाईसी के थ्रू वहाँ पे वेरीफाई किया गया था।
ऑफलाइन में एक एसबीआई का एजेंट आया था, उसने दुकान को वेरीफाई किया था। सिर्फ दुकान पूछी गई थी अगर बगल जो भी रहते थे कि भाई ये इन्हीं की दुकान है या किसी और की, बस इतना प्रोसेस था। मेरा जो कार्ड वहां से अप्रूव हो गया एक से दो दिन के बाद। तो आप लोगों को क्या करना है, तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, अगर आपने अप्लाई किया है और आपका पेटीएम में रिजेक्ट हो चुका है तो आप लोगों को क्या करना है, एक और नंबर से आपको पेटीएम अकाउंट बना लेना है, उस पर अपनी फिर से डिटेल वगैरह फिल कर देनी है और वहाँ पे अप्लाई करके देखना है। अगर अप्लाई हो जाता है तो वहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉय पे डाल के आप लोग किराने की दुकान दिखा सकते हो या फिर आप लोग कोई भी दुकान दिखा सकते हो ए टू जेड। अगर आपका कोई दोस्त हो तो आप उसकी हेल्प ले सकते हो या फिर आपका कोई फैमिली मेम्बर हो तो आप लोग उसकी हेल्प लेके उनकी दुकान दिखा के आप अपना क्रेडिट कार्ड अप्लाई करवा सकते हो। दोस्तों ये बेसिक डिटेल है, मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आपकी एज जो होगी वो 22 से 23 साल प्लस होनी चाहिए। उसके बाद में 700 प्लस आपका जो सिविल स्कोर है वो होना चाहिए। उसके अलावा ऑनलाइन और ऑफलाइन वेरिफिकेशन होता है। ऑफलाइन वेरिफिकेशन में आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, आपको दुकान दिखाना पड़ेगा, किसी की भी दुकान दिखा सकते हो, बस आप लोगों को जीएसटी नंबर बोल देना है, नहीं है। अगर आपकी दुकान के ऊपर बैनर है तो आपको उसी दुकान का बैनर के बारे में बताना पड़ेगा, क्योंकि ऑनलाइन जो वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे आपकी डिटेल वगैरह पूछी जाएगी दुकान के बारे में, तो वहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि मेरी दुकान में कोई बैनर लगा है या नहीं, आपके पास में जीएसटी नंबर है या नहीं। अगर ये दोनों चीज़ नहीं हो तो नो बताइएगा कि नहीं है। अगर आपके पास में हो तो आपको जीएसटी नंबर तो बिल्कुल नहीं बताना है, क्योंकि जैसे आप जीएसटी नंबर बता दोगे तो जीएसटी नंबर डाल के वो चेक कर लेंगे कि आपके नाम पे दुकान है या नहीं, कि किसी और की दुकान है। तो आप लोगों को जीएसटी नंबर बिल्कुल नहीं देना है, बस आपको दुकान दिखानी है, कोई भी दुकान दिखा सकते हो। ये डिपेंड नहीं करता है कि सिर्फ किराने की दुकान है, इलेक्ट्रॉनिक की दुकान दिखा सकते हो, यहाँ पे आप ए टू जेड कोई भी दुकान दिखा दीजिए, बस वेरिफिकेशन ऑफलाइन होगा तो आप कैसे भी करके ऑफलाइन वेरिफिकेशन करवा लीजिएगा। बस ऑफलाइन वेरिफिकेशन वो एक दो बार पूछेगा कि ये किसकी दुकान है, अगल में पूछेगा, बगल में पूछेगा या दुकान में पूछ लेगा जाके डायरेक्ट कि ये दुकान किसकी है। तो आप लोग को वहाँ पे थोड़ा सा हैंडल करवाना होगा, वहाँ पे आप लोग को सबको बता के रखना होगा कि इस डेट पे यहाँ पे केवाईसी करने वाला एजेंट आएगा, वो जिससे जिससे पूछे जाएगा तो आप लोगों को कह देना कि ये मेरी दुकान है, तभी ये वेरिफिकेशन अप्रूव होगा। जैसे ही आप ये सब करवा लेते हो तो आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव हो जाएगा, सात दिन के अंदर आपके पास में क्रेडिट कार्ड आ जाएगा। तो दोस्तों ये छोटा सा प्रोसेस है, लेकिन काफ़ी लोगों को नहीं पता है। तो एक बार जो ट्रिक है उसके बारे में बता दूं। ट्रिक क्या थी, अगर आपके एक पेटीएम नंबर पे रिजेक्ट हो जा रहा है तो आप दूसरे नंबर पे पेटीएम नंबर पे लॉगिन कीजिए और वहाँ पे सेम डिटेल आप लोग एक हफ्ते बाद में फिल कीजिए, आपका वहाँ पे अप्रूव हो जाएगा क्रेडिट कार्ड। उसके बाद में वेरिफिकेशन के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया किस तरीके से वेरिफिकेशन होगा। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मैं आप तक पहुंचाता रहूँ।